हेलो व्यूवर्स, आज हम करेंगे इस वीडियो में जातिवाचक संज्ञा। तो फिर बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को। व्यूवर्स, आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा होगा ना, तो ऊपर आई बटन में है, आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है। तो प्रीवियस वीडियो में हमने व्यक्तिवाचक संज्ञा किया था। मीन संज्ञा के भेद कितने होते हैं, मैंने आपको कितने बताया था, पांच भेद होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट भेद कर लिया था हमने प्रीवियस वीडियो में व्यक्तिवाचक संज्ञा, और इस वीडियो में कौन सा संज्ञा करेंगे, जातिवाचक संज्ञा करेंगे, ठीक है। जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान की संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं, उन शब्दों को जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। इसका मतलब क्या है, जो शब्द किसी व्यक्ति, व्यक्ति मतलब क्या होता है आपको बताया था, ठीक है। व्यक्ति मतलब जैसे हम लोग हैं, वस्तु या स्थान की संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं। जाति मतलब क्या होता है, पूरा ग्रुप, ठीक है, मतलब एक जाति का, ठीक है। तो जाति का बोध कराते हैं। जैसे कि मैं आपको बोल रही हूँ लड़के, ठीक है, तो उसमें लड़कियां नहीं आ जाएगी, उसमें औरतें नहीं आएगी, उसमें सिर्फ और सिर्फ कौन से आएंगे, लड़के आएंगे, ठीक है। तो वो लड़कों मतलब जितने भी लड़के हैं उसमें पूरी एक मतलब उसमें पूरी जाति का वो बोध करा रहे हैं ना, तो उसको क्या कहते हैं हम, जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। मतलब जो पूरी जाति का बोध कराते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक है। यानी जातिवाचक संज्ञा शब्दों से एक जाति के अंतर्गत आने वाले सभी व्यक्तियों, वस्तुओं व स्थानों का बोध कराते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे वस्तु है, वस्तु का है मोबाइल फोन, ठीक है। तो मोबाइल फोन क्या है, मैं किस कंपनी का मोबाइल फोन बोल रही हूँ मुझे नहीं पता, ठीक है। मोबाइल फोन मैंने बोला कि मुझे मोबाइल फोन लेना है, लेकिन ये मैं नहीं बता रही कि आप मेरे को किस कंपनी का मोबाइल फोन लेना है, तो आपको पता चलेगा नहीं चलेगा ना। मैं अगर बोलती हूँ रेडमी का लेना है, रियलमी का लेना है, तो ये क्या हो गया, जब मैं नाम ले लूं, ले लूंगी रेडमी का लेना है, रियलमी का लेना है, तो क्या हो जाएगा, वो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा, ठीक है। और जब मैं नाम नहीं लेती, ओनली क्या बोलती हूँ, ओनली यही बोलती हूँ, सिर्फ यही बोलती हूँ क्या कि मुझे मोबाइल फोन लेना है, मुझे पुस्तक लेना है, मुझे कार लेना है, तो ये क्या हो गया, ये जातिवाचक संज्ञा हुआ, ठीक है। ये पूरी जाति का बोध करा रहे हैं। मोबाइल फोन मीन्स पूरी जाति का बोध करा रहे हैं। मोबाइल फोन में एक डब्बा वाला फोन भी आता है, ठीक है, और टच वाले फोन में आते हैं। डब्बा वाला कौन सा, जो कीपैड वाला फोन होता है, ठीक है। तो मैं कह रही हूँ मुझे मोबाइल फोन लेना है, मोबाइल फोन मैंने उसका नाम नहीं बताया, अगर मैं नाम बताती हूँ तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा। अगर मैं नाम नहीं बताती, ठीक है, ओनली बोलती क्या हूँ, मुझे मोबाइल फोन लेना है, तो ये पूरी जाति का बोध करा दिया, ठीक है। मोबाइल फोन, जितने मोबाइल फोन है ना, उसमें से मुझे कुछ लेना है, ठीक है।
मतलब उसमें से कुछ क्या, मतलब उसमें से कोई मोबाइल फोन लेना है, ठीक है। टीवी, अब टीवी भी मतलब अलग अलग कंपनी के होते हैं, एलजी का हो गया, सैमसंग का हो गया, उसी तरह एमआई का हो गया। तो इसी तरह सब क्या है, डिफरेंट डिफरेंट टीवी है। तो मैंने आपको बोला क्या कि मुझे टीवी लेना है, ठीक है। मैंने अगर नाम ले लिया, मैंने टीवी का नाम लिया, मतलब मुझे एमआई लेना है, एलजी लेना है, तो एमआई एलजी क्या हो जाएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है। मैंने क्या बोला, सिर्फ मुझे टीवी लेना है, तो टीवी क्या हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ जातिवाचक संज्ञा, ठीक है। मैंने बोला बच्चों इधर आओ, तो बच्चों में जितने भी बच्चे होंगे उसमें लड़के हो या लड़कियां हो, वो सारे बच्चे मेरे पास आएंगे, ठीक है। तो ये पूरी जाति का बोध कराया है मैंने, ठीक है। आ गया होगा समझ। अब जैसे उसी तरह देखो स्थान, स्थान क्या है, मैंने बोला गांव, मैं गांव जा रही हूँ, ठीक है। अब मैं गांव जा रही हूँ तो गांव जा रही हूँ मैं, अब किस गांव में जा रही हूँ, मुझे मैंने मतलब मैंने आपको नहीं बताया ये कौन सी गांव जा रही हूँ, तो आप बोलोगे कौन सी गांव, आप कौन सी गांव का नाम पूछोगे तो मैं जब नाम बताऊंगी तब वो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। अगर नाम नहीं बताती, मैं बोल रही हूँ ओनली गांव जा रही हूँ, क्या जा रही हूँ मैं, गांव जा रही हूँ। बहुत सारे गांव होते हैं तो आपको नहीं पता चल रहा है, पूरे गांव का मैंने क्या किया, एक जाति का बोध करा दिया। स्कूल जा रही हूँ मैं, ठीक है, क्या कर रही हूँ मैं, स्कूल जा रही हूँ, तो स्कूल पूरी जाति का बोध करवाया। अब स्कूल का नाम ले लोगे तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। जब आप स्कूल का नाम नहीं लेते हो, ठीक है, क्या नहीं करते आप, जब आप व्यक्ति स्कूल का नाम नहीं लेते हो तो वो क्या हो जाएगा, जातिवाचक संज्ञा, ठीक है। एक बार फिर से समझ सकते हो, देखो जो शब्द किसी व्यक्ति, ठीक है, वस्तु या स्थान की संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं, उन शब्दों को क्या कहा जाता है, उन शब्दों को जातिवाचक संज्ञा कहा जाता है। यानी जातिवाचक संज्ञा शब्दों से एक जाति के अंतर्गत आने वाले सभी व्यक्तियों, वस्तुओं व स्थानों का बोध कराते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। प्राणी, ठीक है, मीन्स जो आपको मैंने क्या बताया था व्यक्ति, तो मैंने स्थान और क्या बता दिया था अभी, वस्तु। तो प्राणी आगे यहाँ पे आदमी, लड़का, जानवर आदि, ठीक है। तो ये क्या है, एक जाति का बोध करा रहे हैं, तो ये जातिवाचक संज्ञा हो गया, ठीक है। अब जातिवाचक संज्ञा को हम कैसे पहचानेंगे, मतलब जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण देख लो आप। गाय, गाय जो है, गाय बोलने से पहाड़ी, जर्सी, हरियाणवी, काली, सफेद आदि सभी गायों को हम बोध आता है, ठीक है। अतः गाय जातिवाचक संज्ञा शब्द की शब्द हुआ, ठीक है। क्या है? गाय जातिवाचक संज्ञा शब्द हुआ क्योंकि गाय जानवरों की एक जाति है। मैंने बोला गाय मुझे खरीद कर लेकर आनी है, ठीक है। मैंने गाय का नाम नहीं बोला, मैंने सिर्फ और सिर्फ क्या बोला, गाय बोला। तो ये गाय जो है वो पूरी जाति का बोध करा रही है, तो इसीलिए हम इसको क्या कहेंगे, जातिवाचक संज्ञा कहेंगे, ठीक है। और कुछ एग्जाम्पल देख लो आप। लड़का, लड़का बोलने से सभी तरह के व सभी जगह के लड़कों का बोध होता है। मैंने लड़का बोला, ठीक है। अब दुनिया में जितने भी लड़को लड़के हैं उनके सारे सबके बारे में बात कर रही हूँ। मैं बोल रही हूँ लड़कों के ना क्या आते हैं, दाढ़ी आते हैं, तो जितने भी लड़के हैं सबके दाढ़ी आएंगे, आएंगे ना। मैं कह रही हूँ लड़के के ना मूछे ना, मतलब कुछ लड़के मूछे रखते हैं और कुछ लड़के नहीं रखते, तो मीन्स मूछे तो आती है ना सबको, या नहीं आती? आती है, ठीक है। तो मैंने लड़के लड़कों का बोला कि लड़कों के मूछे आती, तो मैं दुनिया में जितने भी लड़के हैं उन सबके बारे में बात किया, किसी एक स्पेशल के लिए बात नहीं किया है, ठीक है। तो जितने भी लड़के आते हैं सबके बारे में बात किया है, तो पूरे लड़के मतलब जितने भी वर्ल्ड में लड़के हैं, दुनिया में लड़के हैं, वो पूरी जाति का बोध करा रहे हैं, तो उसी को क्या कहेंगे हम, जातिवाचक संज्ञा कहेंगे। लड़का बोलने से सभी तरह के वो सभी जगह के लड़कों का बोध होता है, ठीक है। कहीं पे भी लड़के होंगे, ठीक है। जैसे आप जहाँ पे हो वहां पे लड़के होंगे, आपकी मम्मी आपके जहाँ पे नाना नानी का घर होगा वहां पे लड़के होंगे, मतलब कहीं पे भी लड़के होंगे, वो सबके बारे में बता रही हूँ मैं, ठीक है। जैसे राम, श्याम, विकास, मोहन, आकाश आदि, क्योंकि मनुष्य जाति में लड़का एक खास अवस्था वाली जाति है, ठीक है। अगर आप नाम ले लेते हो, मैं आप लड़का बोलते हो, तो लड़का में क्या होगा, राम नाम का लड़का भी आएगा, श्याम नाम का लड़का भी आएगा, विकास नाम का भी लड़का आएगा, मोहन नाम का भी लड़का आएगा, सभी जितने भी जो भी नाम हो गए वो सारे लड़के आएंगे। अगर मैं नाम बोलती हूँ सिर्फ विकास नाम का लड़का जो है ना वो बौना है, ठीक है, तो वो बौना है तो मैंने विकास के लिए बोला, तो विकास के लिए क्या हो जाएगा, वो एक व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। मैंने बोला सभी लड़के बौने होते हैं, तो सभी लड़के बौने होते हैं, तो मीन्स वो जातिवाचक जातिवाचक संज्ञा के बारे में बता रही हूं मैं आपको, ठीक है। अगर मैं किसी भी स्पेशल नाम लेती हूँ तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा, और मैं किसी का नाम नहीं लेती, ओनली लड़कों के बारे में बात कर रही हूँ, तो वो क्या होगा, जातिवाचक संज्ञा होगा, ठीक है।
अब पहा, पहाड़ देखो, पहाड़ भी क्या है, अलग अलग नाम होते हैं पहाड़ों का। तो ये शब्द किसी एक विशेष पहाड़ का बोध ना कराकर दुनिया के सभी पहाड़ों का बोध करा रहे हैं, ठीक है। अतः पहाड़ एक जातिवाचक संज्ञा है। तो पता चल गया आपको, मतलब एक अगर नाम लूंगी तो वो व्यक्तिवाचक हो जाएगा। अब मैं पहाड़ लेती हूँ, पहाड़ बोलती हूँ, तो पहाड़ अब जितने भी आएंगे पूरी जाति का बोध कराया तो वो क्या हो जाएगा, जातिवाचक संज्ञा, ठीक है। शहर, यह एक स्थान सूचक जातिवाचक संज्ञा है, इसके अंतर्गत तमाम शहर आएंगे, ठीक है। शहर बोला तो शहर में सारे शहर आएंगे, पटना, गुजरात, दिल्ली, कोलकाता आदि, ठीक है। तो आपको आ गया होगा समझ। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, व्यक्तिवाचक संज्ञा, सॉरी संज्ञा के भेद का थर्ड करेंगे। अभी हमने संज्ञा के सेकंड भेद किया है, प्रीवियस वीडियो में संज्ञा के फर्स्ट भेद किया था, ठीक है। तो ऊपर आई बटन में है, आप व्यक्तिवाचक संज्ञा का देख सकते हो, फिर इस वीडियो को देखना जातिवाचक संज्ञा को, ठीक है। तो आज के लिए क्लास इतना ही, अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।